नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कुछ क्वालिटी स्टॉक्स के बारे में देखेंगे जिसमें आप लोग कुछ तत्काल एंट्री बना करके चल सकते हैं। तो पहला हम लोग Deepaknitritesharelatestnews के बारे में बात करेंगे। Deepaknitritesharelatestnews एक शानदार केमिकल स्टॉक है जिसमें हम लोग को लगातार गिरावट देखने को मिल रहा था। पास्ट में मल्टीबैगर रिटर्न निकाल करके दिया था, क्यू थ्री का रिजल्ट भी अच्छा रहा है, लेकिन इसके बावजूद भी मार्केट में थोड़ा करेक्शन हम लोग को देखने को मिल रहा है, क्योंकि हम लोग एविडेंट रीजन जानते थे, रशिया यूक्रेन में टेंशन चल रहा था और एफ आई आईज का लगातार सेलिंग चलने के कारण हम लोग को इतना बड़ा गिरावट अच्छे स्टॉक्स में भी देखने को मिल रहा है। तो हम लोग जो अपना मेथड यूज़ करते हैं पहले उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो एक ट्वेंटी का मूविंग एवरेज को यूज़ करते हैं जो कि आपको ब्लू लाइन शो कर रहा होगा, और दूसरा हम लोग टू हंड्रेड डेज़ के मूविंग एवरेज को यूज़ करते हैं जो कि आपको पिंक लाइन शो कर रहा होगा, और तीसरा इंडिकेटर हम लोग पिवट पॉइंट या पिवट लाइन भी बोलते हैं जो कि आपको सपोर्ट या रेजिस्टेंस बताता है। तो हम लोग बात करें Deepaknitritesharelatestnews में लगातार हम लोग को मल्टी बैगर रिटर्न निकाल करके दिया और बहुत ही ज़्यादा ऊपर चल रहा था प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में। तो यही लोकेशन पे हम लोग बात करते हैं कि मान लीजिए दस स्टॉक है तो तीन चार स्टॉक आप लोग प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। करीब ट्वेंटी नाइन हंड्रेड के प्राइस पे गया था तो हम लोग यहाँ पर बोले थे कुछ आप लोग प्रॉफिट बुक कर लें। उसके बाद से लगातार हम लोग को Deepaknitritesharelatestnews में गिरावट देखने को मिल रहा है। और फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के फिर बिलो चल रहा है, तो हम लोग नीचे ही बाई करना पसंद करते हैं। पहला तो हम लोग 200 डेज़ के करीब में एंट्री ले लेते हैं और फिर नीचे आता है तो नीचे के पिवट पे हम लोग जहाँ सपोर्ट दिखता है वहाँ पे हम लोग बाई करते हैं। तो इस पिवट पे हम लोग को कुछ सपोर्ट दिखा है और डब्लू पैटर्न जैसा भी दिख रहा है, और डब्लू पैटर्न का ब्रेकआउट ऊपर की तरफ है। तो अगर मान लीजिए इस पिवट लाइन जो आपको ब्लैक वाला पिवट लाइन दिख रहा होगा इसके ऊपर अगर क्लोजिंग देता है नेक्स्ट डेट, और 20 के मूविंग एवरेज के ऊपर तो क्लोजिंग दे चुका है और पिवट के ऊपर भी क्लोजिंग दे देता है, एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल दो तीन परसेंट का भी कैंडल रहे तो उसमें Deepaknitritesharelatestnews को बाई करके चले। स्मॉल क्वांटिटी में ही बाई करना है, ज़्यादा क्वांटिटी अभी बाई करने का समय नहीं है, मार्केट थोड़ा वोलेटाइल ही रहेगा क्योंकि निफ्टी में अभी थोड़ा उठापटक अभी जारी रह सकता है। रशिया यूक्रेन में भी टेंशन चल रहा है और हाई इन्फ्लेशन है, इसके कारण हम लोग को थोड़ा बहुत और वोलेटिलिटी दिख सकता है, लेकिन क्वालिटी स्टॉक और ईटीएफ में हम लोग को बाई करके चलते रहना है, जहां पे भी मौका मिले एसआईपी मोड से इन्वेस्टमेंट करना है। तो Deepaknitritesharelatestnews को भी आप लोग बाई करके चल सकते हैं। और नेक्स्ट स्टॉक की हम लोग बात करेंगे दोस्तों वो है अल्काइल अमीन्स। अल्काइल अमीन्स भी एक मल्टीबैगर स्टॉक रहा है पास्ट में और हम लोग को बहुत ही शानदार रिटर्न निकाल करके दिया है। और फिलहाल की बात करें तो हम लोग को बहुत ही बड़ा गिरावट देखने को मिल रहा था। और अल्काइल अमीन्स में भी Deepaknitritesharelatestnews के ही तरह हम लोग बात किए थे कि प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा ऊपर चल रहा है। डेली चार्ट पे भी हम लोग देख सकते हैं और वीकली चार्ट पे भी आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद हम लोग यहाँ पे कुछ प्रॉफिट बुक करने को बोले थे, तो जो प्रॉफिट बुक किए होंगे वो अच्छे प्रॉफिट उनको मिला होगा। उसके बाद से लगातार हम लोग को गिरावट देखने को मिल रहा था और डाउन ट्रेंड का दौर चल रहा था। एक और बात हम लोग हर वीडियो में बात करते हैं कि कभी भी आप लोग ज़्यादा डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग ना करें। डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग करने का अपना नुकसान होता है। मान लीजिए कुछ यहाँ बाई करते हैं, कुछ यहाँ बाई करते हैं, कुछ यहाँ बाई करते हैं, वैसे करते करते आपका minus twenty percent thirty percent तक किसी भी स्टॉक में चला जाता है और जब प्राइस अच्छे लोअर बॉटम पे आता है तो आप लोग बाई नहीं कर पाते हैं।
तो इसलिए हम लोग कब बाई करना पसंद करेंगे, पहला 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में एंट्री ले लें और यहाँ से भी एनालिसिस गलत ही साबित हो जाता है तो नीचे का पिवट देखेंगे और जहाँ सपोर्ट लेगा वहाँ पे हम लोग बाई करेंगे। तो इस रीजन में हम लोग को सपोर्ट देखते हुए बन रहा है एल्काइल एमीन्स में, पहले भी यहाँ पे कुछ नियर अबाउट सपोर्ट था और यहाँ पे भी हम लोग को सपोर्ट दिखा है और 20 के मूविंग एवरेज पे ऊपर क्लोजिंग दिया है। तो एक और बड़ा सा ग्रीन कैंडल का वेट करना है और इस पिवट लाइन पे भी के ऊपर अगर क्लोजिंग देता है तब हम लोग को एल्काइल एमीन्स को बाई करके चलना चाहिए। क्वालिटी स्टॉक से हम लोग को डरना नहीं है। थोड़ा क्वार्टरली रिजल्ट जरूर खराब रहा है, लेकिन आगे आने वाले समय में कंपनी बाउंस बैक करेगा और फिर से हम लोग को अच्छा रिटर्न निकाल करके देगा। तो जब भी हम लोग को मौका मिले वहाँ बाई करना है। तो एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल के बाद दो तीन परसेंट का भी कैंडल दिखे तो एल्काइल अमीन्स को आप लोग बाई करके चले। शानदार क्वालिटी स्टॉक है, इसमें डरने वाली कोई बात नहीं है। और एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ की हम लोग बात करेंगे Exide industries में। Exide industries ने एक चाइनीज़ कंपनी है सोवोल्ट एनर्जी करके, उससे लिथियम आयन बैटरीज जो इलेक्ट्रिक व्हीकल में यूज़ होता है उसके लिए टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के लिए थोड़ा एग्रीमेंट किया है। और इस टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र का ये फ़ायदा होगा कि Exide industries इरिवोकेबल राइट रखेगा और लाइसेंस रखेगा यूज़ करने के लिए, एक्सप्लॉइट करने के लिए और कॉमर्शियलाइज करने के लिए रिलेवेंट टेक्नोलॉजी जो इसको सोवेल्ट एनर्जी के द्वारा मिलेगा लिथियम आयन बैटरी बनाने के लिए। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। हम लोग जान रहे हैं देश का फोकस इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरफ होने वाला है और बहुत ही ज़्यादा इसमें इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हम लोग को देखने को मिल रहा है। और Exide industries की अगर हम लोग फाइनेंशियल्स की भी बात करें तो हर साल हम लोग को सेल्स इंक्रीज होते हुए दिख रहा है। हम लोग लीनियर तो नहीं कर सकते हैं क्योंकि बीच में एक साल कोविड का आया था, उसके कारण हम लोग को थोड़ा रेवेन्यू में डिप देखने को मिल रहा था। लेकिन हम लोग 2018 में जहां रेवेन्यू की बात करें तो 12.88 थाउजेंड करोड़ का रेवेन्यू था, जो कि बढ़ के 2021 में हो चुका है 15.37 थाउजेंड करोड़। और वहीं प्रॉफिट की बात करें तो 690 करोड़ का प्रॉफिट था 2018 में, जो कि 2021 में बढ़ के हो चुका है 810 करोड़। और इतना शानदार फाइनेंशियल्स तो हम लोग अभी सिर्फ लीड एसिड बैटरीज में ही देख रहे हैं, और जैसे ही इलेक्ट्रिक व्हीकल वाला कंपोनेंट भी इसमें जुड़ेगा तो और भी हम लोग को सेल्स इंक्रीज होते हुए दिखेगा, प्रॉफिट ग्रोथ भी दिखेगा। तो फ्यूचर प्रोस्पेक्ट वाला स्टॉक है, तो इसको आप अपने वॉच लिस्ट में ज़रूर रखें। और अगर हम लोग कंपेयर करें अदर स्टॉक से Exide industries को, तो हम लोग को बहुत ही अच्छा प्राइस टू अर्निंग रेशियो पे भी मिल रहा है, करीब 17.90 के पी पे मिल रहा है। वहीं अमराजा बैटरीज भी आपको 16.32 के पी पे मिल रहा है। तो दोनों स्टॉक अभी बहुत ही ज़्यादा अंडर वैल्यूड के श्रेणी में जा चुके हैं, अपने टॉप से बहुत ही ज़्यादा फॉल होते हुए हम लोग को दिख रहा है, तो इसको आप लोग कंसिडरेशन में रख सकते हैं। और शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम लोग बात करें तो प्रमोटर्स के पास करीब 14.99% का स्टेक है Exide industries में। वहीं एफ I Is की बात करें तो 9.63% का बढ़िया स्टेक है। और डी I Is की भी बात करें तो बहुत ही ज़्यादा स्टेक डी I Is ने ले रखा है, करीब 20.61% का स्टेक है। डी I Is ने कुछ स्टेक कम किया है, पहले स्टेक 21.69% का था, जो कि अब बढ़ के हो चुका है 20.61 परसेंट। और पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास भी करीब 23.77 परसेंट का होल्डिंग है। तो F I I D I ने अच्छा स्टेक ले रखा है और पब्लिक के पास भी अच्छा स्टेक है और प्रमोटर्स के पास भी अच्छा खासा स्टेक है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी बहुत ही शानदार है Exide industries का। और Exide industries में भी हम लोग को लगातार गिरावट देखने को मिल रहा था। पहले भी हम लोग बाइंग करने के लिए बोले थे, प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से वेल बिलो ही चल रहा था। उसके बाद से बढ़िया सा पुल बैक देखने को मिलता है, 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब आता है और फिर से यहाँ पे हम लोग को रेजिस्टेंस देखने को मिलता है और Exide industries में बड़ा फॉल हम लोग को देखने को मिल रहा है। और फिलहाल की बात करें तो हम लोग को यहाँ पे डब्लू पैटर्न बहुत ही अच्छा सा दिख रहा है और यहाँ से प्राइस ऊपर जाने का कोशिश कर रहा है और 20 के मूविंग एवरेज के ऊपर भी आ चुका है। लेकिन हम लोग को पिछले दिन इन्वर्टेड हैमर कैंडल जैसा दिखा जो कि बेरिश पैटर्न है, तो और भी थोड़ा बहुत गिरावट हो सकता है। तो इसलिए अभी तुरंत से एंट्री के लिए वेट करना पड़ेगा और एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल आपको 3-4 परसेंट का दिखे Exide industries में और इस पिवट लाइन के ऊपर क्लोजिंग देते हुए दिखता है, तभी बाई कीजिएगा Exide industries को, बहुत ही क्वालिटी स्टॉक है। और अगला स्टॉक की बात करेंगे Prince पाइप की। बहुत ही शानदार हम लोग को मल्टीबैगर रिटर्न पास्ट में निकाल करके दिया है Prince पाइप ने। और जैसा कि हम लोग देख रहे हैं प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा ऊपर चल रहा था और उसके बाद से हम लोग को लगातार सेलिंग देखने को मिल रहा है एफ I का, उसके कारण से हम लोग को बहुत ही बड़ा फॉल देखने को मिल रहा है। तो Prince पाइप की बात करें तो प्लास्टिक सेक्टर से जुड़ा हुआ एक शानदार स्टॉक है। ऐसे हम लोग एस्ट्रल पाइप को भी जानते हैं जिसने कंसिस्टेंट कंपाउंडिंग हम लोग को करके दिया है, लेकिन Prince पाइप भी एक बहुत ही क्वालिटी स्टॉक है। तो फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से वेल बिलो चल रहा है। तो पहला एंट्री के लिए तो हम लोग 200 डेज के करीब में बोलते हैं, तो अगर वहाँ पर ले चुके होंगे तो फिर से एवरेजिंग करने का समय आ गया है, क्योंकि इस पिवट पे हम लोग को थोड़ा बहुत सपोर्ट दिखा है और प्राइस 20 के मूविंग एवरेज को भी क्रॉस करके ऊपर का क्लोजिंग दिया है और हम लोग को परफेक्ट हैमर कैंडल भी दिख रहा है। तो एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल इसमें 2-3 परसेंट का भी आपको दिखता है Prince पाइप में, तो कुछ एवरेजिंग कर लेना है। अगर ऊपर के प्राइस पे भी फंसे हुए हैं तो यहाँ पे एवरेज कर लें और फ्रेश एंट्री भी लेना है तो फ्रेश एंट्री भी आप लोग Prince पाइप में बना करके चल सकते हैं। वहीं अदर हम लोग प्लास्टिक सेक्टर के स्टॉक्स को देखें तो एस्ट्रल पाइप जहां आपको 76 के पी पे मिल रहा है, वहीं फिनोलेक्स पाइप 11.31 के पी पे मिल रहा है आपको, और सुप्रीम इंडस्ट्रीज की बात करें तो 23.11 के पी पे मिल रहा है। वहीं Prince पाइप की बात करें तो 28 के पी पे मिल रहा है। तो एस्ट्रल पाइप और Prince पाइप दोनों ही क्वालिटी स्टॉक है, सुप्रीम इंडस्ट्रीज भी क्वालिटी स्टॉक है। फिनोलेक्स में थोड़ा ग्रोथ का इशू रहता है, इसलिए आप तीनों स्टॉक जो फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ है इसी को आप कंसिडर करें अपने पोर्टफोलियो में बाई करने के लिए। और Prince पाइप को जो बात सबसे खास बनाता है दोस्तों वो है इसका सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ। लास्ट थ्री इयर्स में 16 परसेंट का बेहद ही शानदार हम लोग को सेल्स ग्रोथ निकाल करके दिया है। वहीं लास्ट फाइव इयर्स की बात करें तो 16 परसेंट का हम लोग को शानदार सेल्स ग्रोथ देखने को मिला है। वहीं प्रॉफिट ग्रोथ की बात करेंगे तो लास्ट थ्री इयर्स में 45 परसेंट का शानदार प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिला है। वहीं लास्ट फाइव इयर्स की बात करें तो 50 परसेंट का बेहद ही शानदार हम लोग को प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिला है। और शेयर होल्डिंग पैटर्न भी हम लोग को शानदार देखने को मिल रहा है। लगातार एफ I I खरीदारी कर रहे हैं इस स्टॉक में और प्रमोटर्स के पास करीब 63 परसेंट के करीब स्टॉक है और एफ भी हर क्वार्टर में लगातार खरीदारी कर रहे हैं। पहले 0.83 परसेंट का हम लोग को स्टेक देखने को मिल रहा है दिसंबर 2020 के क्वार्टर में और फिर हम लोग को लगातार इंक्रीज होते हुए दिख रहा है। फिलहाल एफ ने करीब 4.84 परसेंट का स्टेक ले रखा है। डी भी स्टेक बढ़ा रहे हैं लगातार, 13.75 परसेंट का स्टेक है और पब्लिक के पास भी करीब 18.47 परसेंट का स्टेक है। तो बहुत ही अच्छा शेयर होल्डिंग पैटर्न अब धीरे धीरे बनते जा रहा है। बहुत ही ज़्यादा F I S D I S का इसमें नज़र है, तो हम लोग को भी इसमें थोड़ा बहुत नज़र बना के रखना है, वॉच लिस्ट में रखना है और समय आने पे बाई करना है। तो होप आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।